नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं, इसी टेलिकॉम आपका चनल, दोस्तों आगा आज मैं आपको बताओँगा अपने फ़ॉन के हाडवेर के पर बहुत का अपनी फॉन के बारे में, अगर आपको फॉन का सबरीक हरड़वेर चाहना है और एक चैक करना सबसाएं, और आपको कैसे हरागऊ को बीटोरा था जबने की नहीं है तो यह वीदियू आपके लिए का अपने नहीं बेटे हैं तो यह सारी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा जिसमें Apps के दुरू भी मैं आपको बताऊंगा और Secret Code के दुरू तो दोस्तों सबसे पहले बात हैं संसेंग की कर रहा हैं तो इसमें जो Secret Code में यूज़ कर रहा हूं तो वो है Star Has Zero Star Has तो यही Secret Code आपको यूज़ करना है यह Screen के सामने आपको दिख रहा होगा तो जिसमें आपको इस तरह का आपको एक Screen दिख रहा होगा जिसमें कुछ खाने बने हुए हैं तो यह बिसिकली आप इससे अपना Hardware को चेक कर सते हैं मान लीज़ अगर आपका Hardware सही काम नहीं कर रहा है तो जैसके अगर यह Red है जैसे अगर मैं इसको दबाता हूं तो यह सही काम कर रहा है तो Red Red ही आएगा मतलब यह सही काम कर रहा है Green दबाऊंगा तो Green आना चाहिए मतलब डिस्प्ले सही काम कर रहा है Blue दबाऊंगा तो Blue मतलब यह डिस्प्ले की चेकिंग हो गई दोस्तो यह हो गए Receiver यह आप एक साउंड सुन रहा है यह साउंड रिसीवर से आ रहा है Receiver मतलब Airphone हम जो कान में Airphone से हम जब बात करते हैं Earpiece से तो जो हमें Frequency जो होती है Receive होती है मतलब जो हम इसको अगर Circuit Level बात करें तो RX इसको जो Frequency Receive होती है अगर इसमें आपको इसको दवाने पर Receive वाला साउंड आ जाता है मतलब आपका Airphone काम कर रहा है यह हमेंसा बहुत स्लू होता है कि इसमें जो Receiver होता है बातका यह भिवाग सोगा मैं चेक कर रहा है कि यह सही है कि नई रहा है अब इसके बाद में चेक करते हैं देखिए दोस्तों यह होगा Mega Cam Mega Cam मतला आपका Rare Camera तो आप इसे डाफ से फोटो हीचके देखिए कि आपका फोटो खेचराए यह नहीं कर है सेंसर वर्किंग में नहीं है दोस्तों तो जब यह सेंसर अगल को मेंत होना जबहत ऐसमें कुछ वेल्यू है वह कम ज्याद़ है घ्ट भर रही है तो मतलब यह आपका सेंसर होर्क कर रहा है दोस्तों चलिए और हम चेक करें टच टच चेक करने के लिए आप यह दिख रहें नहीं यह क्रोक्स बना हुआ है आप यहां पर इसको कलर भी कर सकते हैं और दूसी बात है यह कि जहां टच काम नहीं करेगा वहां पर बिसिकली आपकी यह ड्रॉण नहीं होगा तो आप इसे कर सकते हैं कि सही जगे सब काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है बिसिकली से आप अगर कोई एरिया माली जा आपका ड्रॉण नहीं कर रहा है तो मतलब वहां का जो टच सेंसिंग है वो खतम हो चुकी है मतलब खड़ाब हो चुकी है देकि दोस्तों यह कोई hardware fault नहीं होता मतलब आपका touch आपको change करना है क्योंकि इसको आफिर सुधा नहीं सकते हैं कि आपका यहां का touch काम नहीं कर रहा है और यहां का touch काम कर रहा है तो मतलब यह touch की problem है और इसमें touch ही change होता है यह कोई PCB पर कोई लागा complaint के कारण नहीं होता है दोस्तों देखिए उसके बाद मैं sleep तो जैसी sleep दबाऊंगा तो वह बंद हो जाना चाहिए तो camera बंद हो गया है दोस्तों मतलब अब देखिए यह बापस आ गया है तो मतलब sleep button भी काम कर रहा है इसका speaker speaker मतलब ringer होता है जिसमें MP3 song के जिसमें MP3 song और गाने वाने सुनते हैं देखिए तो इसके आवाज receiver से हमें साथ होती है क्योंकि यह directly CPU उसको command करता है और अगर हम बात करें तो इसका connection मतलब जो भी आपके internally जो file होती है उसके होता है इसमें कोई frequency level मतलब RX-TS इसमें work नहीं करता है हाँ जब हम loud speaker चालू करते हैं तब हम RX की frequencies पर डाल सकते हैं और इसे हम call सुन सकते हैं अब देखिए यह होगई सब की सब की होगई basically आपकी key तो यह की दवाने पड़ आपका यह देखिए front camera है दोस्तो तो मतलब front camera भी सही है इसका तो देखिए काम कर रहा है दोस्तो चलिए इसको back कर लेता हूँ अब यहां पर आप देख रहे है TSP data तो यह please insert SD card मतलब यह आपका SD card भी यहां से check कर लेगा तो यह सुबीदा केवल यह जो secret code है यह केवल आपको देखने मिलेगा क और Samsung में मैंने आपको बताया था star आपको दबाना है star has zero star has तो यह आपको आ जाएगा Samsung के सारे model पर यह work करता है आप देख लीजे कि आपके model पर वर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है दोस्तो तो यह तो हो गई आपकी जो हमने secret code के true बताया अब मैं आपको बताता हूँ कि Samsung क कैसे check करना है कि वह original है कि नहीं है तो करना क्या है दोस्तो चलो इसको बहार ले आते हैं यह आप देख रहे हैं एक application यह application मैं डाउलोड किया Google Play Store से phone info यह आपको Google Play Store में मिल जाएगी इसकी link भी मैं दे रखा हूँ डिसकेशन पर आपको इसकी link भी मिल जाएगी आप जब यह phone info आप download करेंगे दोस्तों देख आप बता दू कि यह कि वह Samsung के mobile के लिए है देखिए खास यहां पर लिखा हुआ है Samsung महला अगर किसी और mobile में Android चाइना या किसी भी mobile में download करेंगे तो यह उसकी जानकरी तो देग तो देखिए Samsung manufacturer है यह तो बिल्कुल सही है मतलब original phone है अगर original नहीं होता तो यहां पर Samsung नहीं लिखा आता जो दोस्तों phone का model बता रहा है यहां पर देखिए device type बता रहा है अच्छा हो देखने पर देखिए made in India तो यहां पर हम बात करें manufacturer date भी आपको देखने मिल जाएगी मतलब यह original है और warranty with not found है तो warranty फाउंड नहीं कर पा रहा है दूसरी file में हम देखेंगे तो यहां पर आपको इसकी firmware product आपको firmware CSE code मिल जाएगा INS है जो Indian basically मैंने आपको बता है कोई इसमें code का इतना जड़ा महप नहीं होता है दोस्तों आगर हम बात करें firmware तो देखिए इसका firmware की जान करी है तीसरा तो यह firmware भी बहुत जागे निकल के दोस्तों चलिए तो यहां पर आप देख रहे हैं तो यह इसकी firmware की जान करी है तो यह इसका bootloader version दिया हुआ है अगर इसका firmware के बाद में Android चेक करें कि Android में तो अभी root नहीं है मुवाइल जो Android वर्जन है वह 4.1.2 है build number बाकी discussions all तो hardware में दिया हुआ देखि कॉलकम लिखा हुआ है यहां पर तो Q का मतलब की IC लिखी हुई है नमबर यह दिया हुआ है 32 bit का processor लगा हुआ है और platform chip IC का नमबर यहां पर लिखा हुआ होगा दोस्तों GPU मतलब graphics processing unit होता है जो भी graphics आप इसमें चलाते है वो GPU के से ही command किये जाते है और यह GPU internal CPU के अंदर ही होता है और यह GPU देखिए यह भी Qualcomm का Aderno 2.0 3 लगा हुआ है Modern board, board का नमबर यह दिया हुआ यहां पर और hardware revision यहां पर देखिए total RAM दी हुई है Screen दिया है कि 5.8, 5.83 inches, 480 c multiply, 800 pixels का है 160 ppi pixels जैं CD और यहां पर आपको 240 dpi dv है दोस्तों Sound card में दिया हुआ है यह camera दिया हुआ है Front 4.9 megapixels का है, Front 0.3 megapixels दिया हुए है तो तीन sensor के बारे में बारे में बात कि यह से Proximity, X calorimeter Proximity sensor मतलब दोस्तों जो आपके sensor यहां लगा होता है यह मैं आपको दिखा देता हूँ जो sensor आपके यहां लगा होता है जब आप कान पर लगाते हैं तो यह screen बंद हो जाती है ताकि touch काम न करें तो Proximity sensor वह होता है और देखे यह Proximity sensor भी काम कर रहा है Magneto, Magnetic field और Ais calorimeter दोनों sensor काम कर रहा है इसके, hardware की यह बात हो गई दोस्तों, personal की बात हम करें इसमें तो यहां पर device IMEI number आपको दिखा रहा है क्योंकि आपको दिखा रहा है CL number Android का है और बाकी यह सारी चीजे हैं दोस्तों, और अगर देखें इसमें monitor पर देखें है तो monitor में temperature जो दिखा रहा है CPU का temperature तो अभी है not available दिखा रहा है पर battery के जो temperature 34 degree Celsius है जो maximum से कम है CPU का usage दिखा रहा है memory का usage और battery दिखा रहा है 50% battery का status है तो दोस्तों यह जो phone info है यह सबसे best है यह आपके Samsung के लिए at least यह यहां पर आपको बता रहेगा यह आपका phone original है कि नहीं है क्योंकि अगर original नहीं होगा दोस्तों Samsung में लिखा बिल्कुल नहीं आएगा नहीं इसका manufacture date आएगी और नहीं इसका phone का model number आएगा तो यह तो बात होगी आपके Samsung की अब बात करतें दोस्तों Android की Android मतलब किसी और mobile की जिसमें Samsung की IC नहीं लगी है मतलब जिसमें जो Samsung का model model नहीं है जैसे micromax की बात करें तो इसमें कौन सी IC लगी है क्या हमें बिना खोलने पर पता चल जाएगा क्या इसमें कौन सा hardware यूज हुआ है इसमें RAM कितनी है यह सारी जानकारी हमें बिना phone बिना खोल एक पता चल जाएगी दोस्तों हाँ बिल्कुल पता चल जाएगी